Welcome students, तो कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में देखते हैं Exercise7.7 question number 7 और questionnumber8। तो देखो questionnumber7 देखते हैं पहले क्या बोला है। रूट के अंदर है वन प्लस में थ्री एक्स माइनस में एक्स स्क्वायर, इंटीग्रेट करना है तो लेट करते हैं इसको आई के इक्वल। Integration का साइन रूट के अंदर है वन प्लस में थ्री एक्स माइनस में एक्स स्क्वायर और यहाँ पर डी एक्स, ठीक है। अब देखो one plus three x minus में एक्स स्क्वायर, ऐसे टाइप के क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं। उनमें हम क्या करते थे, जो हमारे पास एक्स का कोएफिशिएंट होता था उसका हाफ करते थे, फिर उसका स्क्वायर ऐड और माइनस करते थे। तो यहाँ पर देखो रूट के अंदर क्या है आपके पास, वन प्लस में थ्री एक्स माइनस में एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पर एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, थ्री है, थ्री का हाफ थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू का square nine by four add करना है और नाइन बाई फोर माइनस करना है, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो Integration के अंदर है आपके पास रूट के अंदर, यहाँ पर dx लगा दिया पहले ही वन। अब इन सभी में से मैं क्या कर रहा हूँ, माइनस कॉमन ले रहा हूँ, ठीक है ना। क्या कर रहा हूँ, इन सभी में से माइनस कॉमन ले रहा हूँ, तो प्लस का एक्स स्क्वायर हो जाएगा और माइनस का थ्री एक्स हो जाएगा, ये माइनस का नाइन बाई फोर हो जाएगा और ये प्लस का नाइन बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ रहा है। अब देखो यहाँ से मैं क्या करूँगा, जो माइनस का नाइन बाई फोर है उसको बाहर निकालूंगा, एक माइनस पहले से ही बाहर है, प्लस का बन जाएगा, तो क्या आ जाएगा, बाहर आ गया आपके पास वन प्लस में नाइन बाई फोर, ठीक है। अंदर आपके पास क्या बच गया, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस का टू ए बी, यानी कि x माइनस में थ्री बाई टू का होल स्क्वायर अंदर आपके पास बच गया, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखो Integration के अंदर रूट के अंदर यहाँ पर dx लगा दिया, माइनस में x माइनस का थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर आ जाओ आप, इसको एलसीएम लेके सोल्व करोगे आप तो क्या जाएगा, थर्टीन बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। अब थर्टीन बाई फोर को मैं कैसे लिख सकता हूँ, रूट थर्टीन बाई टू का होल स्क्वायर, ऐसे लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ पर आपके पास ये फॉर्मूला बन गया, रूट के अंदर ए स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर, आपने पढ़ा था क्या होता है, एक बार मैं आपको यहाँ पर लिख के बता देता हूँ। रूट के अंदर ए स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर डी एक्स होता है हमारे पास एक्स बाई टू रूट के अंदर ए स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर प्लस में a square by two sine inverse x by a plus में सी। अब जहाँ पर आपको x दिख रहा है वहाँ पर रख देंगे x माइनस में थ्री बाई टू, और जहाँ पर रूट के अंदर ए स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर दिख रहा है वहाँ पर रख देंगे वन प्लस में थ्री एक्स माइनस में एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो x की जगह पर क्या रखना है, x माइनस का थ्री बाई टू अपॉन में है टू, ठीक, यहाँ तक आपको समझ में आ गया। इंटू में है आपके पास रूट के अंदर ए स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर, तो रूट के अंदर ए स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर ये किससे बना है, इससे बना है, तो यहाँ पर रख देंगे वन प्लस में थ्री एक्स माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर अपॉन में टू। अब ए का स्क्वायर करूँगा तो क्या बन जाएगा, थर्टीन बाई फोर बन जाएगा और अपॉन में टू है तो थर्टीन बाई फोर और अपॉन में टू आएगा तो थर्टीन बाई एट हो जाएगा। ठीक है, sine inverse x by a, अब एक्स है यहाँ पर एक्स माइनस में थ्री बाई टू, ठीक है, क्लियर। टू यहाँ पर मैंने एलसीएम ले दिया, क्या बन गया टू एक्स माइनस में थ्री, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अपॉन में आ जाएगा आपके पास ए, ए है यहाँ पर रूट थर्टीन बाई टू, तो रूट थर्टीन बाई टू, ठीक है, इस टू से ये टू कैंसिल हो गया, प्लस में सी है। अब फाइनल स्टेप लिख देंगे यहाँ पर, यहाँ पर भी एलसीएम ले दूंगा टू, तो ऊपर क्या बन जाएगा टू एक्स माइनस में थ्री, ठीक है, और नीचे आपके पास क्या बन जाएगा टू टू ज़ा फोर, इंटू में है रूट के अंदर वन माइनस में three x, sorry one plus में थ्री एक्स माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस में thirteen by eight sine inverse two x minus में थ्री अपॉन में रूट थर्टीन प्लस में सी आंसर। ये था आपके पास questionnumber7। एक बार फिर से देख सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं थी इसमें, बस आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। अब देखते हैं questionnumber8। Questionnumber8 भी लगभग ऐसा ही है। लेट करते हैं इसमें आई के इक्वल इसको, Integration का साइन रूट के अंदर एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स और डी एक्स। अगला स्टेप हमारे पास क्या होता था, एक्स का कोफिशिएंट देखना। एक्स का कोफिशिएंट है यहाँ पर थ्री, अब थ्री का हाफ का स्क्वायर ऐड करना और माइनस करना, तो थ्री का हाफ क्या हो जाएगा थ्री बाई टू और उसका स्क्वायर क्या हो जाएगा नाइन बाई फोर। तो एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स प्लस में नाइन बाई फोर और माइनस में nine by four d x, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, एक तो हमारे पास बन जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, एक्स प्लस में थ्री बाई टू का whole square, a square plus में बी स्क्वायर प्लस में टू ए बी, इन तीनों का काम यहाँ पर हो चुका। क्या बच गया, नाइन बाई फोर बच गया। नाइन बाई फोर को मैं लिख सकता हूँ थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, ठीक है। अब ये मेरे पास एक फॉर्मूला बन गया। कौन सा फॉर्मूला बन गया, रूट के अंदर एक्स स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर वाला। क्या होता है, एक्स बाई टू रूट के अंदर एक्स स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर माइनस में a square by two log mod के अंदर एक्स प्लस में रूट के अंदर एक्स स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर प्लस में सी। अब एक्स की जगह पर यहाँ पर रख देंगे एक्स प्लस में थ्री बाई टू, तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स प्लस में थ्री बाई टू अपॉन में टू रूट के अंदर एक्स स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर, एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स, तो एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स माइनस में ए स्क्वायर, ए का स्क्वायर यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो ए है यहाँ पर थ्री बाई टू यानी कि नाइन बाई फोर हो जाएगा। अब नाइन बाई फोर और नीचे है आपके पास टू, तो फोर टू ज़ा एट, नाइन बाई एट बन जाएगा यहाँ पर। लॉग मोड के अंदर एक्स प्लस में थ्री बाई टू, एक्स की जगह पर एक्स प्लस में थ्री बाई टू प्लस में रूट के अंदर है एक्स स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स आ जाएगा जो क्वेश्चन है आपके पास, और प्लस में है सी। इसको और थोड़ा सा आप सिंप्लीफाई करके लिख सकते हो। यहाँ पर आप एलसीएम ले सकते हो। एलसीएम यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू एलसीएम आ जाएगा, ऊपर बन जाएगा टू एक्स प्लस में थ्री, और वो जो एलसीएम आया है टू वो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा फोर। ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं होगी। रूट के अंदर है इंटू में एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स माइनस में नाइन बाई एट लॉग, और यहाँ पर है आपके पास मोड के अंदर एक्स प्लस में थ्री बाई टू, और प्लस में है यहाँ पर रूट के अंदर एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स, फिर मोड क्लोज प्लस में सी, ये आंसर आ जाएगा questionnumber8 का। था ना बिल्कुल इजी क्वेश्चन। तो इस वीडियो में हमने देखे दो क्वेश्चन, questionnumber7 और questionnumber8। अगर आप यहाँ पर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। Okay, thanks for watching.